तो फिन बैलर ने दोस्तों फिर से साबित कर दिया है कि उन्होंने डेमियन को धोखा नहीं दिया है, बल्कि डेमियन ने खुद के पैर पर कुल्हाड़ी मारी है। अब इसे कुछ घंटे पहले दोस्तों फिन बैलर का रिएक्शन आता है, जहाँ दोस्तों वो लिखते हैं नो ईगोज नो लीडर्स, यानी कि दोस्तों उन्होंने नई जजमेंट डे का मोटो साफ क्लियर कर दिया है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे और सोचेंगे और पाएंगे तो आप ये चीज समझेंगे कि गाइस जजमेंट डे का कभी भी कोई भी लीडर नहीं था और जिसने भी लीडर बनने की कोशिश की उसे धक्के मारकर बाहर किया गया। सबसे पहले एज को बाहर किया गया और अब दोस्तों डेमियन प्रीस्ट को बाहर किया गया। और फिन बैलर अगर लीडर बनने की कोशिश करेंगे तो मुझे लगता है कि डॉम उन्हें बाहर कर देंगे। कुछ ऐसे दोस्तों जजमेंट डे का किस्सा हमेशा से रहा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं डब्ल्यू एच जी। आज की वीडियो दोस्तों कुछ ऐसे ही तर्क संगत बातें से जुड़ी रहेगी और गाइस जो अपडेट्स हैं काफी सॉलिड है। ट्राइबल चीफ के नाम वीडियो को शुरू में लाइक जरूर कर देना आपने, क्योंकि गाइस अब सिर्फ 24 घंटे का टाइम रह गया कि ट्राइबल चीफ लौटने वाले उस ब्रांड में जिस ब्रांड को उनके नाम से ख्याति प्राप्त है। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज की मतलब बिगेस्ट अपडेट की। तो गाइस वो हमारी जुड़ी हुई है दोस्तों Randy ऑर्टन वर्सेस गुंथर से। तो गाइस इस पर्टिकुलर मैच के अंदर एक नई स्टिपुलेशन ऐड हो चुकी है, साथ ही साथ दोस्तों इसके अर्ली ऑड्स के परसेंटेज भी निकल चुकी है। तो गाइस यहां सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा इस पर्टिकुलर मैच के अंदर एक नई स्टिपुलेशन ऐड हो चुकी है और गाइज इससे पता चल रहा है कि इसमें विनर कौन रहने वाला है। तो गाइज यहां डब्ल्यू वालों ने अपनी वेबसाइट के ऊपर यह चीज साफ कर दी है कि गाइज इस पर्टिकुलर मैच को हारने वाला सुपरस्टार स्मैकडाउन ब्रांड में चला जाएगा। यानी कि अगर वर्ल्ड हेवीवेट टाइटल के इस मैच में जो कि बैश इन the Berlin में होने वाला है गंथर हारते हैं तो वो स्मैकडाउन में चले जाएंगे और रैंडी तो ऑब्वियसली दोस्तों स्मैकडाउन का पार्ट है ही। तो ऐसे में दोस्तों ये नई स्टिपुलेशन एडम पियर्स ने एड अप कर दी है और वेबसाइट के ऊपर दोस्तों आप देख सकते हैं दोस्तों तीसरे पहरे में कि डब्ल्यू वालों ने दोस्तों यहां क्या कुछ कहा है। वो साफ बता रहे हैं कि winner staying on Raw and the loser going to the SmackDown. तो गाइस यहां साफ हो चुका है कि गाइस हारने वाला स्मैकडाउन में जाएगा और विनर भी दोस्तों साफ हो चुका है। यहां दोस्तों ऑड्स मेरे सामने है और गाइस यहां 96.8% चांस जो है अर्ली ऑड्स में वो गाइस गंथर के रिटेन करने के। तो गाइस इसमें रैंडी ऑर्टन के जीतने के चांसेस लगभग लगभग जीरो ही है, क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों रैंडी ऑर्टन जो है वो उस मैच को प्राप्त किया जस्ट इस बिना पर कि गाइस जो king of the ring tournament का फिनाले था वहां उनकी पिन जो थी वो बॉच हो गई थी गंथर से और गाइस फिर जाके मैच बना है, यानी कि रैंडी इस मैच में नहीं जीतने वाले। होप सो इसके अंदर चीजें थोड़ी सी डिफरेंट जाए, क्योंकि मैं चाहता हूं रैंडी ऑर्टन को फिर से वर्ल्ड हेवीवेट टाइटल जीतता हुआ, लेकिन शायद से ऐसा नहीं होने वाला कि गंथर का पहला डिफेंस। हम बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरी न्यूज की। दूसरी न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी है दोस्तों डकोटा काई एंड सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की। तो गाइस काफी ह्यूज अपडेट है, लिटरली बहुत ह्यूज अपडेट है। दोनों ही दोस्तों बीती रॉ में इंजर्ड हो गए थे, जहां डकोटा काई के ऊपर बैक स्टेज अटैक किया था Shayna Baszler and guys company ने। वहीं गाइस बात करूं रॉलिंस की तो रॉलिंस को ब्रॉन्सन रीड ने डिस्ट्रॉय किया था, तो दोनों ही इंजर्ड करके बताया जा रहा है। हालांकि दोस्तों सेथ रॉलिंस की सिचुएशन बेटर है, ये करके बताया जा रहा है कि सेथ रॉलिंस में भी बैंग्ड अप है, यानी कि हल्की फुल्की उन्हें इंजरी आ रखी है। ऐसा नहीं वो रेसल नहीं कर सकते, वो रेसल कर सकते हैं, लेकिन उन्हें इस वक्त छुट्टी की जरूरत है और ऐसे में उन्हें रिटर्न ऑफ कर दिया गया है पूरी की पूरी स्टोरी लाइन से। यानी कि गाइस रीड इन अटैक इसलिए किया है ताकि सेथ रॉलिंस एक छुट्टी पर जा सके। वहीं गाइस बात करूं मैं डकोटा काई, तो डकोटा काई को दोस्तों काफी तगड़ी इंजरी बताई जा रही है, नई इंजरी करके बताया जा रहा है कि काफी तगड़ी आई है और गाइज इसीलिए उनके ऊपर सोनिया डेविल एंड शेना बेजलर और स्टार्क ने अटैक किया ताकि दोस्तों वो भी स्टोरी लाइन से रिटर्न ऑफ की जा सके। तो ये दो सुपरस्टार दोस्तों आपको अपकमिंग रॉज में देखने को नहीं मिलने वाले और गाइज ये दोनों छुट्टी पर निकल चुके हैं और गाइज रिकवरी पर निकले हैं, सही सही कहूं तो। बात कर ली जाए दोस्तों इस अगली न्यूज की। इस अगली न्यूज जुड़ी है दोस्तों एक ऐसे बंदे से जिसे मैं नहीं चाहता था डब्ल्यू को छोड़ते हुए जाता देख, लेकिन गाइज वो जाने वाला है। तो बॉबी लैशली के ऊपर अपडेट है गाइस, बॉबी लैशली के ऊपर ब्रांड न्यू अपडेट निकल कर सामने आ चुके हैं। आप जानते हैं बॉबी लैशली जो है अभी से कुछ समय पहले डब्ल्यू वालों के द्वारा अलामनाई सेक्शन में डाल दिए गए थे, वो सेक्शन जिसके अंदर उन सुपरस्टार को डाला जाता है जो कि डब्ल्यू का पार्ट नहीं होते हैं। तो बॉबी लैशली को दोस्तों अब बताया जा रहा है कि एडब्ल्यू बैक स्टेज डिस्कस किया जाना शुरू हो चुका है। उनके नाम दोस्तों एडब्ल्यू के गलियारों में गूंज रहे हैं और गाइस क्या करके बताया जा रहा है कि इस वक्त कोई भी डील जो है लैशली के साथ एडब्ल्यू वालों ने नहीं की है, लेकिन गाइस यहां ये चीज साफ है कि जैसे डील खत्म होगी पूरे तरीके से डब्ल्यू के साथ एडब्ल्यू वाले उन्हें अपनी कंपनी में ले आएंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों इस अगली न्यूज की। इस अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी है वो जुड़े दोस्तों हमारे अपने लुचा ब्रोस से। तो काफी ह्यूज अपडेट्स आई है, एक नहीं दो अपडेट्स आई है। सबसे पहले तो दोस्तों आप जानते हैं इस वक्त डब्ल्यू इंटरनली लुचा ब्रोस को लाने की कोशिश कर रही है, लेकिन गाइस क्या करके बताया जा रहा है कि गाइस जो रे फिनिक्स एंड पेंटागन है ना, वो गाइस एनएक्सटी में नहीं आना चाहते। उनके अनुसार एनएक्सटी उनके लिए काफी छोटा ब्रांड रहेगा, इसलिए वो चाहते हैं कि रॉ या फिर स्मैकडाउन में से किसी एक ब्रांड को जाकर ज्वाइन करे। मेरे हिसाब से दोस्तों लूचा ब्रोस को रॉ या फिर स्मैकडाउन में ही जाना चाहिए, क्योंकि गाइस एनएक्सटी उनके लिए काफी छोटा ब्रांड रहेगा, वो काफी मशहूर सुपरस्टार है। वहीं गाइस आपको बताना चाहूंगा कि लूचा ब्रोस ने और कुछ नेम्स भी दोस्तों ट्रेडमार्क करवा लिए है आने से पहले। ये कंफर्म नहीं है कि ये डब्ल्यू वालों के लिए ही है या फिर डब्ल्यू में आने के लिए है, साफ साफ कहूँ तो। लेकिन गाइस स्टिल उन्होंने दो नाम ट्रेडमार्क कराए हैं। पहला नाम है दोस्तों किंग फ्यूगो, जो कि ऑब्वियसली पेंटागन का नाम रहेगा। रे फ्यूगो दोस्तों रहेगा रे फिनिक्स का नाम। तो ये दो नाम दोस्तों ने ट्रेडमार्क करवा लिए हैं, हो सकता है डब्ल्यू के लिए ही हो। अब देखेंगे दोस्तों क्या रहता है। यहाँ हम लोगों को जल्द लूचा ब्रोस देखने को मिलने वाले हैं और चांसेस हाई है कि डब्ल्यू में देखने को मिले। बात करी जाए इससे अगली न्यूज, इससे अगली न्यूज आज में जुड़े हुए जुड़े दोस्तों जिला फाटू से, तो काफी ह्यूज अपडेट निकल कर सामने आ रही है। जिला फाटू ने दोस्तों एक और चैंपियनशिप जीत ली है। तो आप जानते हैं जिला फाटू काफी तगड़े सुपरस्टार है, आउटसाइड ऑफ डब्ल्यू काफी मशहूर है और हाल फिलहाल में समर स्लैम में भी ऑडियंस में बैठे हुए नजर आए थे। जिला फाटू ने दोस्तों एच ओ जी रेसलिंग के अंदर चैंपियनशिप जीत ली है। वो ट्वीट करते हुए लिखते हैं, new king in the town, H O G wrestling, who's next. Goldberg का स्टाइल मारा है इन्होंने और गाइज यहां चैंपियनशिप जीतना कहीं ना कहीं साफ बता रहा है कि वो कितने कैपेबल है। I think W वालों को जल्द से जल्द इन्हें लाना चाहिए एंड ला भी सकते हैं, क्योंकि इससे पहले अपडेट आई थी कि डब्ल्यू वालों की नजर है जिला फाटू के ऊपर। हम बात कर लेते हैं दोस्तों अब अपने ट्राइबल चीफ Roman रेंस के अपडेट की। तो Roman रेंस दोस्तों क्या नंबर जनरेट किए हैं इन टर्म्स ऑफ मर्च, चलिए डिस्कस कर लेते हैं। तो व्यूवरशिप में तो दोस्तों Roman रेंस ने छप्पर फाड़ रखे हैं इस बारी के समर स्लैम में। सबसे ज़्यादा uh, जो ऑल अक्रॉस व्यूज आए, ऑल सोशल मीडिया जो व्यूज लाए वो Roman रेंस ही सबसे ज़्यादा लाए थे। और ऐसे में दोस्तों मर्च के ऊपर सवाल था कि क्या उनकी टी शर्ट भी बिकी उतनी, तो टी शर्ट दोस्तों अभी उनकी नंबर चार पर चल रही है, सिर्फ एक हफ्ता हुआ नंबर चार पर आ चुकी है। नंबर एक पर ऑब्वियसली जे उसो है अपनी यीट टी शर्ट के साथ, नंबर दो पर एनडब्ल्यूओ, नंबर तीन पर फिर से जे उसो की व्हाइट यीट टी शर्ट है, नंबर चार पर ब्लैक ओटीसी टी शर्ट है, नंबर पांच पर व्हाइट का है, व्हाइट का जो सिंबल है व्हाइट सिक्स का वो चला हुआ है। तो कुल मिलाकर दोस्तों नंबर एक पर हमारे जे उसो और नंबर चार पर ट्राइबल चीफ है। लेकिन खास चीज क्या है कि जे उसो एक एक्टिव सुपरस्टार है और Roman रेंस को सिर्फ एक हफ्ता हुआ है रिटर्न में। मेरे हिसाब से इस बारी के SmackDown के बाद जो माइक पर ओटीसी का मीनिंग बताएंगे तो गाइज वो टी शर्ट नंबर एक पर आ जाएगी। क्या आप ओटीसी का मतलब जानते हैं? अगर जानते हैं तो do let me in the comment box. वही गाइज एक और रीजन रह सकता है ट्राइबल चीफ का ऊपर आने का, वो है गाइज Roman रेंस का कंफर्म होना एक और SmackDown के लिए। Yes guys, tribal chief consecutive way में सेकंड इन अ रो आने वाला है। दरअसल कल की SmackDown का तो पार्ट होंगे ही होंगे। सोलह अगस्त को जो ऑरलैंडो फ्लोरिडा से लाइव रहेगी ना SmackDown गाइज, उसमें भी ट्राइबल चीफ पार्ट हो चुके हैं। ट्राइबल चीफ को डब्ल्यू वालों ने अपनी वेबसाइट के ऊपर कंफर्म कर दिया है कि गाइस वो ऑरलैंडो फ्लोरिडा यानी कि किया सेंटर में होने वाली SmackDown का भी पार्ट होने वाले हैं। हम बात कर लेते हैं दोस्तों अब आज की अपनी सेकंड लास्ट न्यूज की, जो कि हमारी जोड़ी दोस्तों SmackDown के प्रीव्यू से। SmackDown काफी धांसू होने वाली है इस बारी की, और SmackDown की बात करते हैं एनर्जी आ गई, क्योंकि कुल मिलाकर इसके अंदर तीन से चार सेगमेंट ही कंफर्म है। और सबसे पहली चीज जो कंफर्म है वो है नाया जैक्स की celebration. Yes it's confirmed, Nia Jax जो कि ब्रांड न्यू चैंपियन बनी वो सेलिब्रेशन रखने वाली है। मेरे हिसाब से इस सेलिब्रेशन में भंग डाल सकती है बेली, क्योंकि बेली के पास दोस्तों अपॉर्चुनिटी है रीमैच करने की और चैलेंज करने की नाया जैक्स को, क्योंकि वहां टिफनी स्ट्रैटन की काफी बड़ी दखलंदाजी है। मेरे हिसाब से यहाँ बेली आकर उनकी सेलिब्रेशन को भंग करेगी। एजे स्टाइल्स अपेयर होते हुए नजर आएगी। एजे स्टाइल्स को कुछ नहीं पता गाइस एजे स्टाइल्स क्या करने वाले हैं, तो ऐसे में दोस्तों काफी बड़ा सवाल है कि वहां आकर वो क्या कहेंगे। एलए नाइट की भी दोस्तों हम लोगों को एक तरीके से छोटी मोटी सेलिब्रेशन देखने को मिल सकती है। एलए नाइट यूएस चैंपियन बने हैं और हो सकता है एजे स्टाइल्स ही आकर उन्हें चैलेंज ठोक दे। इसके बाद दोस्तों हम लोगों को Roman रेंस का प्रोमो देखने को मिलेगा। Roman रेंस का प्रोमो दोस्तों काफी सॉलिड रहेगा और सबसे सॉलिड चीज ये रहेगी कि Roman रेंस आने वाले एज ए बेबी फेस और एज ए बेबी फेस और पहली बार कहने वाले एक्नॉलेज मी। तो guys tribal chief Roman Reigns की तरफ से हम लोगों को एक तगड़ा प्रोमो सेगमेंट देखने को मिलेगा और रीजन पता चलेगा कि उन्होंने सोलो सिकोआ को मारा। ऑब्वियसली आप जानते हैं क्यों मारा, क्योंकि खुद को चीफ बता रहे थे। फिर दोस्तों हम लोगों को Cody Rhodes की तरफ से भी स्टेटमेंट देखने को मिलने वाली है। तो इस पर्टिकुलर सेगमेंट के अंदर दोस्तों काफी ह्यूज थिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि आज की हमारी मेन खबर भी है। तो गाइस मेन खबर जो आज की हमारी जुड़ी है वो जुड़ी है Roman Reigns and Cody Rhodes के टैग टीम बनाने से। Yes guys it's confirmed according to latest reports क्या करके बताया जा रहा है कि Cody Rhodes and Roman Reigns एक टैग टीम बनाने वाले हैं। डेव मेल्जर के अकॉर्डिंग जो हम लोगों ने समर स्लैम की एंडिंग देखी ना, वो गाइस संयोग नहीं है। समर स्लैम की एंडिंग कुछ इस तरीके से होती है कि सोलो सिकोआ जो थे उनके ऊपर अटैक होता है, सुपरमैन पंच लगता है, स्पीयर लगता है और फिर गाइस सोलो सिकोआ नीचे पड़े रहते हैं, लेकिन कोडी जो थे उठने की कोशिश करते हैं और एकाएक उनकी नजरें जाती है Roman रेंस की ओर, जो कि उनसे नजरें मिलाते हैं, हल्का सा दोस्तों मुस्कुराते हैं और फिर रिंग को लीव कर देते हैं, जिसके बाद कोडी अपना फिनिशर लगाकर मैच को जीत जाते हैं। ये चीज आप लोगों ने देखी होगी। लेकिन गाइस जो ये सेगमेंट था ना अपने आप में बहुत कुछ बताता है। सबसे पहली चीज ये कि अब कोडी Roman रेंस के दुश्मन नहीं है। Roman रेंस चाहते तो कोडी को भी पीट सकते थे क्योंकि कोडी ने उनसे उनकी चैंपियनशिप छीनी, लेकिन डेव मेल्जर के अकॉर्डिंग ये जानबूझ के किया गया ताकि आगे जाकर Solo Sikoa and Jacob Fatu का मैच बनाया जा सके Roman एंड कोडी के खिलाफ। यस गाइस, Roman रेंस को as a baby face cement करने के लिए डब्ल्यू वाले दोस्तों कोडी रोड्स का सहारा लेने वाला है। Cody Rhodes and tribal chief एक साथ मिलकर टैग टीम बनाने वाले हैं, ऐसा करके बताया जा रहा है। और अगर दोस्तों कल कोडी रोड्स आने वाले हैं तो एक चीज श्योर है, उनके ऊपर अटैक हो सकता है ब्लड लाइन के द्वारा फिर से, और गाइस ट्राइबल चीफ उनके रेस्क्यू को आ सकते हैं। तो tribal chief Roman Reigns the OTC बचाने वाले हैं कोडी को। वेल गाइस ये चीज काफी शॉकिंग रहेगी अगर ये कल होती है, और मुझे लग रहा है इसके होने के चांसेस काफी हाई है। तो guys Cody and Roman Reigns एक साथ, क्या टिप्पणी कीजिएगा, वीडियो आज कितनी थी कमेंट करके मैं देखना चाहूंगा कि आप क्या क्या कहते हैं, कमेंट जरूर करना है। वीडियो आज कितनी थी, आज तक इतना ही, धन्यवाद, शुभ खैर।